कि एक बार मेरो इत्री से आपका स्वागत करता हूं इस mcq section में तो आज किस वीडियो में discuss करेंगे गाई एंशेंट इंडिया के क्या करेंगे एंशेंट जो हिस्ट्री है कौन सी इस्ट्री एंशेंट इस्ट्री जम्यों और कश्मीर उस इस्ट्री के बारे में कुछ तक यहां पर discuss करने वाले हैं इस वीडियो में तो वीडियो के इंटक बंडे दियेगा और आपको किस तरह से इन mcq को attempt करना है सबसे पहले से आपके यहां पर show हो रहा है ठीक है question number लगा के यह पहले mcq का यह option है a b c है उस तरह से आप इसको क्लिक करेंगे उसके बादा पांसर दिखेंगे ठीक है तो टाइम वेस्ट ना करते होई एक चीज में आपको पहले बता दू इसकी pdf जो है मैंने आपको इसका link pdf का link जो है मैंने आपको description box में share कर दिया है तो guys हमारा स्टार्ट करते हैं तो पहला question है कि महाभारता के जो महाभारता के evidence है उनके according जो हमारा region है ठीक है इस region पे during the apical times and had republican system of government ठीक है महराज यह जो महाभारता के evidences हैं उनके मताबिक क्याता है कि जो यह region है apical time में किसने इसको rule किया है और यहाँ पर republican system of government भी था ठीक है तो guys आपके सामने options यहाँ पर पी जादा हजन कामभोज गो नंदा नन आफ दीज तो guys इसका answer आपको point box में पहले करना है नहीं आता है तो इस cancer देखते हैं इस cancer कामभोज ठीक है तो कामभोज ही वह थे महाबाद के अविडेंस के मताबिक यह कहा जाता है कि वह पहले ऐसे मतलब कि यहाँ पर रूलर थे अप्रिकल टाइम के दौरान उस वक्रत रिपाब्लिकन system of government यहाँ पर चलता था ठीक है guys तो अगला question देखते हैं फस्ट historian of Kashmir Kashmir का first historian कौन था गाइस कलहाना ललता अधित्या दुरलव वर्दन जया पीड़ा तो इस cancer बली बांती आप सबको आता होगा इस cancer हमारे पास कलहाना तो के चलते हैं अगले question की तरफ पिच्छ the following is the earliest source कश्मीर का earliest source कौन सा है गाइस सपंदा करिका वर्तिका या राजतरंगनी शीवा दृष्टी तो इसका answer आप सबको बली बांती आता होगा अभी तक आपने क्लिक भी कर दिया होगा तो इसका answer है मेरे पास राजतरंगी नहीं ठीक है तो चलते हैं आगे अगले वाले question की तरफ तो question number 4 है हमारे पास lower कारेवाज points to which age जो lower कारेवाज point है वो कौन सी age कौन सी age से relate करते हैं तो गाइस आपके आप्शन नेल नेल थिक एज नेल थिक एज पलिस्टो सीन एज उसके वड़ना आप दी अबव तो गाइस question number 4 का answer है हमारे पास option number C I hope कि आप अच्छे से लेक्षर को एंजाइक कर रहे होंगे इन questions कर रहे होंगे तो सीखने कुछ नया मिल रहा होगा आपको लक्षर में लक्षर को देखके अगला कॉशन चलते हैं आर्लियस्ट आर्कियोलोजिकल साइट आफ इंडिया इस इंडिया की सबसे पुराणी मतलब आर्कियोलोजिकल साइट कौन सी है ठीक है इसकान सब्सक्राइब बुर्जा हो नो में कहान से क्राप कौन से फसल के सीट आप पाए गए थे लैंटिल ले वीट्या आल अब्टिस इसका आंसर है हमारे पास आल अब्टिस यह सब सेट में पाए घाए थे ठीक गाइज तो चलते हैं अगले वाले क्शन की तरफ क्योशन नंबर सैवें स्वेंजग हमारे प तो अगला question question no.8 है हमारे पास जो नियलोथिक skull जो है यहां पे जमुमेंट किश्मीर के जगह पे पाया गया था ठीक है जो क्या reveal करता है कि that pupil उस पीरिड के उस पीरिड के जो लोग थे वो surgical practice भी करते थे किसकी human tree plantation की ठीक है को गाइस इसका answer है हमारे पास कौन सी कौन सी नियलोथिक site पर यह skull पाया गया है बुर्जा हों बेगा गुंड पामपूर या गुफक्राल तो गाइस हमारे पास question no.8 का answer है option no.8 बुर्जा हों में यह surgical practice वहां पर पाई गई है ठीक है उसके बड़ पांद्रे थन एक old city यह सरनगर की इसको किस ने found किया था यह सबको आता होगा इस अशोका गोतम गुननदा युदिष्ट्रा आप इसका answer कमाइट बक्स में जल्दे से कल लेंगे नहीं आता है इस कांसर आप देख लेंगे इस कांसर को बताने वाला हूं आपको यहां पर इसकांसर के अपास अशोका ठीक है चलते हैं हम अगले question के तरफ question number 11 कि किसके कशासन काल में कश्मीर में बुद्धिजम फैला अशोका कनिश्का बाशनाज नब्दीज तो इसका answer है हमारे पास question number 11 का option number 1 क्योंकि उन्हें नहीं मिश्णिर यहां पर बेजी थी question number 12 है हमारे उसकी बुक में mention किये हैं उनका नाम क्या-क्या है इनमें से कौन से हैं उसका खनिश्का जुसका एंट आलबदीज तो इसका answer है हमारे पास आलबदीज इनके वह तुरुसका जुसका एंट कनिश्का है यह तीनी जो है उसमें आते हैं तो अगला question देखते हैं सीटी आफ कनिश्क पूरा कनिश्क पूरा कि सेटी को किसने बिल्ट किया है आप्शन्स है अशोका नागरजुना कनिश्का वासुगुपता विसका answer हमारे पास कनिश्क पूरा है तो कनिश्क नहीं बना जोगी ओविस्सी बा क्या है किया नाम था उसका कनिश्का अशोका में गावना जल्टाधित्या को आंसर था किसी बीजानवर की वली नहीं दी जाएगी यह इनून ने यहां पर बंद करी थी उस वक्त के दोड़ में फोट्थ बुदिस्ट काउंसल जो है कुश्मीर में कौन सी जागा पर होई तो अगला कौश्चिन देखते हैं विच इंवेटर को छेंटर इसे कौन सा इंवेटर था जिसने नॉर्थ इंडिया को यह कि कश्मीर और गांधार को भी क्या किया था फिफ संच्री में यहाँ पर इन्वेड किया था इस पर हमला किया था तो जाइश कौन था वह दर्मन या गुनान्दा वन तो गाइज question number 16 का answer है हमारे पास option number A मिहर कुला ठीक है गाइज चलते है अगले question के तरफ कहता है कि अगले question हमारे पास question number 17 है कलहाना की जो राज तरंगनी है उसके carding first ruler कश्मीर का कौन था गुनान्दा वन गुनान्दा सेकंड दा मोदरा वन या लालिता अदित्या तो guys question number 17 का हमारे सामने answer है गुनान्दा वन तो जो कलहाना की जो राज तरंगनी है तो वो कहते हैं कि गुनान्दा वन जो है पहले रूलर जो थे कश्मीर के थे विचला फॉलाइं यहां पे question number 18 का answer जो यहां पे प्रवार सेना second है तो उनका नाम क्या था प्रवार सेना second ने यहां पे प्रवार सेन्द पुरस हीट जो कश्मीर की सरनगर में बनाई थी युदिष्टरा second नरिंदर अधित्या first राना अधित्या अच्टरा ये कुछमीर की कौन से डाइस्टी से बिलांग करते हैं कुशाना डाइस्टी से मौर्यान डाइस्टी से गुननंदर डाइस्टी से या इन में से कोई भी डाइस्टी वो नहीं है तो गैज question number 19 का answer है हमारे सामने भी गुननंदर डाइस्टी से है वो ठीक है guys तो guys इसका answer आप सबको आता होगा क्योंकि आपने ancient history वो अच्छे से पढ़ी होगी, मन लगा कर पढ़ी होगी, वो इसका answer है हमारे पाद दुरलव वर्धन जो है, जो कार कोटर डानेस्ट्री के founder रहे थे, देखे guys तो चलते हैं अगले वाले question की तरफ, तो guys which are the following travelers visited Kashmir during दुरलव वर्धना, यानि कि दुरलव वर्धना जिन्होंने कार कोटर डानेस्ट्री को found किया था, तो उनके time के दुरान में Chinese का कौन सा यहां पे traveler आता है, यून सांग, फाहिन, यी जिंग, या जू जिक सिंग, तो guys उसका answer क्या है, हमारे पस उसका answer है, यून सांग, यून सांग जो है, इनके time पर यहां पर आया था, समुद्र गुफताब कश्मीर को उसको कहा जाता है, आप्शिन्स हैं आपके सामने, गुना वर्मन, दुरलव, वर्दन, लडित अधित्या या सांग बूती, तो guys इसका answer है, हमारे सामने, option number C, 22 का answer है, हमारे सामने option number C है, लडित अधित्या, question number 23 है हमारे पास, तो guys इसका answer में आपको कल भी बताया था, कल वाली वीडियो में, अशोका, गुनांदव, लडित अधित्या, और जया तिदा, तो guys इसका answer है, हमारे सामने, option number C, लडित अधित्या, मुक्ता पिड़ा ने उसको बनाया था, ठीक है, question number 25 देखते है, who started Kashmiri Shaevism, Kashmiri में Shaevism कि इसने start किया था, ठीक है, option देखते हैं, केम राजा, ठीक है, उसके बाद, कलाटा, अभिनाव गुफता, वासु गुफता, तो गाज इसका answer है, हमारे पास, question number 25 का, जो answer है, हमारे पास, वह option number D, यनि कि वासु गुफता, कश्मीर में Shaevism को वासु गुपता ने शुरू किया था, question number 26 और आखरी question है, इस वीडियो का, सपंदा करिका, जो कश्मीरी शेविजम लिटरेरी सोर्स है, उसको किसने लिखा है, was written by, जो सपंदा करिका है, जो कश्मीर का शेविजम का लिटरेरी सोर्स है, जहां से हमें कुश्मीरी शेविजम के बारे में पता जलता है, तो वो किस ने लिखा है options आपके सामने, कलाटा, वासु गुपता, सोमा नंदा, उत्पाला देवा, तो जिसका answer है, हमारे सामने, option number 1, कलाटा, कलाटा ने स्पंदा करेका लिखी है, तो ये थी हमारी आज की वीडियो का अच्छी लगती है, तो एक काम करेगा आप, जैसे ही आपने वीडियो देखी, अब आप मुझे बताएगा, कि आपको 26 questions में से पूरे कितने questions आपके ठीक हुए है, मुझे पता जालेगा कि आपकी प्यारी किस तरह से है, ठीक है, तो यहीं पर वीडियो हम खतम करते हैं, आज की थैंक यू, God bless you all, मिलते अगले वाली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार जैहिन,